मिमाचल में सोनल के राजगर रोड पर एक दो बाइक सवार वेक्ती कपड़ों की दुकान ने समान खरीदने के लिए आए उन्होंने दुकान से कपड़े खरीदे और दुकंदार को नकली 500 का नोट देकर वहाँ से फरार हो गए जब दुकंदार को इस बात का हैसास हुआ तो उसने जाच की और सामने आया कि दोनों ग्राह को द्वारा दिया गया नोट नकली है वहीं दुकंदार योगे सूरी ने बताया कि उनकी दुकान में दो वेक्ती खरीदारी करने के लिए आये थे दोनों दूसरे राजिके लग रहे थे उन्होंने उनसे सामान खरीदा और नकली 500 का नोट दे कर चले गए ऐसा लग रहा था कि दोनों नकली नोट चलाने के लिए ही आये थे उनकी जेव में नोट की गड़ी भी थी उनसे दूसरे दुकंदारों को जागुट रहने की बात कही बाहरी राजिसे कोई भी ग्राहक सामान खरीदने आये तो उनके द्वारा दिये गए नोटों को एक बार जान जरूर ले